दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ कैलशियम है, आईरन है, सिलीकोन है, बोराउन है, एफ़ी है, मैगनीज है, मैगनीशियम है ऐसे अठारे सुख्शुम पोशक्तद, अब मैं आपको पहले दिन की बात याद करा रहा हूँ ये 18 सुक्षुम पोशक्तत तो एक साथ अगर किसी चीज में है तो मिट्टी में है मिट्टी, खेत की मिट्टी में और दूसरी अगर किसी चीज में एक साथ है तो गाय के मूत्र में दूसरी कोई भी चीज में अगर है तो गाय के मूत्र में पहली चीज जिसमें है मिट्टी और दूसरी कोई चीज तो गोमूत्र तो गोमूत्र का प्रयोग आप जरूर कर सकते हैं ये जो संपूर्ण घटक वाली एक पये पदार्थ है या द्रव्य पदार्थ है इसके बारे में वो कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है चमत कारिक है तो हम गो लगा कि करके देख लो तो इसका पहले हम लोगों ने केमिकल एनलिसिस कराया एक लेबोरेटरी में गाय का मूत्र डिब्बे में भरके दिया शीशी में भरके कि जरा देखो इसमें क्या है तो छे महीने के बाद लगबग आठ महीने के बाद लखनव एक शहर है भारत का जिसका बड़ा नाम है बड़ा जिकर है उत्तर प्रदेश की राजदानी है वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रयोगशाला है उसका नाम भी बता दूँ ताकि आप चाहें तो उनसे कन्फर्म कर लें प्रयोगशाला का नाम है CDRI Central Drug Research Institute भारत में दवाओं पर औशदियों पर काम करने वाली ये सबसे बड़ी संस्था है तो इनके यहां सबसे पहला TESTSING हुआ शीशी में भरा गोमूत्र हमने दिया और तीन चार तरह के गोमूत्र दिये एक तो वो जरसी गाए होती है न जरसी गाए विदेशी गाए उसका भी दिया होलिस्टियन, फ्रीजियन, जाती की गाय का दिया और जो भारत की गाय है, देशी गाय अपनी, उसका दिया तो वेग्यानिकों ने छे से आठ महीना लगाया फिर रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के बाद पता चला कि शरीर की बीमारियों को खतम करने के लिए जितने घटक चाहिए, वो सब गोमूत्र में हैं, सब के सब सब के सब, अब जैसे, मैं आपको नाम लेके कहूँ आपको तवचा का कोई भी रोग हो गया, कोई भी रोग हो गया तवचा का, तो इसका मानिया, आपके शरीर में एक घटक कम हुआ, घटकों की कमी से ही रोग होते हैं, वो घटक का नाम है सलफर, एक कैमिकल कम होता है, जिसका नाम है सलफर, जिनको भी स्किन डिसीज होंगी, उनके शरीर में सलفर कम हो जाएगा यह है बात अब गाय के मूत्र में भरपूर मात्रा में है सलفर भरपूर तो हम लोगों ने क्या किया कि यह तुचारोग वालों को एकठा करके सलفर चाहिए तो सलفर हम चाहे तो होमियोपیद्थी में दे सकते थे उनको सल्फर चाहें तो आईरुवेद में भी दिया जा सकता था हमने ना होमियोपेथी में दिया ना आईरुवेद में दिया उनको का भई गोमूत्र में सल्फर है और आपको सल्फर की जरूरत है तो आप पी के देख लो तो उन मेंसे कुछ ने पिया, कुछ ने नहीं पिया, कुछ को लगा कि कैसे पिया है, इसमें बगएरा बगएरा बहुत सारी तकलीफ है, वो एक आदमी तो मुझे कहता था, राजी भाई इतनी बास आती है, कैसे पी सकता हूँ, और वो रोज एक बोतल दारू पी लेता था, गोमूत्र पीने में उसको बास आती थी, तो मैं उसको समझाता था, भाईया, दारू की जो बास है, उससे अच्छी तो ये है, लेकिन वो माना ने, खेर, जिन लोगों ने पी लिया, हमने देखा, कि सवा महिने से ही, उनके तवचा का रंग बदलना, और उनका जो रोग है वो बदलना शुरू हुआ, तीसरे महिने तक आते आते संपूर्ण रोग थे, और क्या-क्या रोग ठीक हुए, सोराइसिस ठीक हुआ, जो कभी ठीक नहीं होता, आप जानते हैं, एलोपेती वाले तो कहते हैं, सोराइसिस ठीक ही नहीं होता, सोराइसिस के बारे में वो कहते के तवचारों ठीक हुए तो बात समझ में आई कि बागवट्टी जी सही कहते है फिर हमने इसका एक्सपरिमेंट गुटने दुखने वालों पे किया गुटने दुखते हैं कमर दुखते हैं कंधा दुखता है और देखा कि रिजल्ट बिलकुल सही है पंदरे से बीस दिन में ही असर है फिर हमने इसका प्रयोक कफ वालों पे किया खांसी है, सरदी है, जुकाम है बीस-बीस साल की खांसी है पच्चीस-पच्चीस साल की खांसी है अब आप जानते हैं बीस-पच्चीस साल की खांसी तो दमाई हो जाती है या तो टीवी में बदल जाती है तो उसमें देखा तो इतना तीवर असर है इसका कि अगर आप च्यूबर कुलोसिस के किसी भी पेशेंट को सरकार का इलाज करा है आप खुद कर लें ये एक्सपरिमेंट मैं तो 20 योँ बार कर चुका सरकार का इलाज आप जानते हैं एक गोलियां, डॉट्स की गोलियां टीवी के मरीजों को देते हैं और कहते हम फरी में बांट रहें तो एक आदमी को आप बोलो कि डॉट्स खाए और इलाज कराए और दूसरा ऐसा ही आदमी पैरलल ले लो इसको टीवी है, अस्थमा हैं दमा है उसको को नहीं तुम सिर्फ गोमूत्र पियो और कुछ मत करो फ्रेश, गोमूत्र माने फ्रेश, जो उता जा तो आप देखेंगे कि वो डॉट्स की गोली खाने वाले को चार महिने से छे महिने लगेंगे और ये गोमूत्र पिने वाले को सवा महिने से दो महिना ही लगेगा और ठीक होगा, और ये एक बार ठीक हुआ, गोमूत्र पिके इसको दुबारा टीवी नहीं आएगी क्योंकि गोमूत्र बीमारी ही ठीक नहीं करता, प्रतिरोधक शक्ती इतनी बढ़ा देता है कि वो बीमारी भविश्य में दुबारा ना आए, तो समझ में आया कि बाग भुट जी तो कुछ गलत नहीं बोल गए सही फिर हमने और एक एक्सपरिमेंट किये कि जिनको डॉट्स दी जा रही है ऐसे कुछ मरीज एम्स में हमने चिन्नित किये, ज्यादा एक्सपरिमेंट हमने एम्स के डॉट्टरों की मदद से किये तो आल इंडिया इंसिट्यूट के कुछ मरीज जिनको डॉट्स दी जा रही है नियमित रूप से टीवी के लिए वो आते है उनको शीषी में भर-भर के ये दे दिया और ये नहीं कहा के ये गोमूत रए क्योंकि कहो तो खाएं नहीं और पियें नहीं उनको कहा ये बहुत अच्छा सीरफ है आप इसको पीते रहो अब वो आते थे शिकायद करते थे कि ये कैसा सीरफ है इसमें कुछ बास सी आती है दूसरे सीरफ तो मीठे मीठे लगते हैं कि भाई ये सीरफ दूसरे तरह का है तो उनको बताएं तो पिए नहीं और हमारा एक्सपरीमेंट हो नहीं तो हमें तो करना था तो उनको बताए गया तो ये हमने देखा कि dots का जो काम करने का है dots मने उसके जो micronutrients उसके घटक जो शरीर पर काम हो रहे है गोमूत्र पीते ही उनके काम करने की शक्ती 20 गुने से 40 गुनी बढ़ गई dots तो काम करी रही है लेकिन गोमूत्र के साथ जब dots दी गई तो वही उनकी बीमारी जो 6 महिने में खतम होने वाली थी वो 2 सवा 2 महिने में संपूर जड़ से ठीक हो गई फिर जब वो ठीक हो गई तब उनको हमने बताया कि भाईया वो शीशी में भरके जो दिया था वो गोमूत्र था तो तुरंत नाक चड़ गई उनके ठीक हो गई कहते हैं जी आपने तो बहुत अच्छा कर दिया हमको हमारी संभावना नहीं थी कि हम जिन्दा भी बचेंगे लेकिन नाक तब भी चड़ गई तो ये जो नाक चड़ती है हमारी ये अब कम कर दीजे इसको चड़ाना गाय का मूत्र अद्भुत है बहुत ही अद्भुत है इसके हम एक्सपरिमेंट करते करते 48 रोगों तक पहुँचे हैं आज 48 डिसीज हैं 48 रोग हैं वाद के कफ के पित के तीनों के जड़ से खतम होते हैं दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें